Apple id Ka Password Pata Kaise Kare, iPhone Apple id Ka Password कैसे पता करें। जैसा कि गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मेरा ये यूजर नेम है एंड यहाँ पे जैसे मैं इस पे क्लिक करूंगा तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मेरा Apple id Ka Password है। तो कुछ इसी प्रकार से आप लोग भी अपने Apple id Ka Password पता कर सकते हो। आज के इस वीडियो में एक नहीं बल्कि दो तरीके बताने वाला हूँ Apple id Ka Password पता करने के लिए। तो आपको आज के इस वीडियो को स्टेप बाय स्टेप एंड तक देख लेना, उसके बाद आप लोग भी अपने Apple id Ka Password पता कर पाओगे। सो गाइस चलिए मैं अब आप लोगों को बताता हूं कि किस प्रकार से आपको अपने Apple id Ka Password पता करना है। बट गाइस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा है तो आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। बगल में एक बेल आइकन आएगा, उस पर क्लिक करके आपको ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कर लेना है, जिससे कि गाइस जो भी मैं न्यू वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिले और आप हमारे सभी नए वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। सो गाइस चलिए मैं अब आप लोगों को बताता हूँ कि आपको अपने Apple id Ka Password किस प्रकार से पता करना। सबसे पहले दोस्तों आपको बैक आ जाना। बैक आ जाने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको रिसेंट से जो भी वो ओपन है आपको हटा देना है। जैसे ही गाइस आप हटा देते हो उसके बाद आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लेना है। जैसे ही गाइस आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लेते हो, सो गाइस चलिए मैं सेटिंग में बैक आ जाता हूँ क्योंकि यहाँ पे मेरा ये पासवर्ड वाला सेटिंग आ रहा है। तो सिंपली यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद गाइस आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस शो होगा जैसे ही आप लोग सेटिंग को ओपन करोगे। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको स्क्रॉल करके नीचे जाना है। जैसे गाइस आप लोग स्क्रॉल करके नीचे जाते हो तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा पासवर्ड। एंड गाइस ये पहला तरीका है एंड दूसरा तरीका भी बताने वाला हूँ। अगर पहला तरीका काम नहीं करता है तो दूसरा तरीका काम करने वाला है। एंड आप लोग अपने Apple id Ka Password ईजी जान पाओगे एंड अगर जानते नहीं पाओगे तो ईजी रीसेट कर पाओगे विदाउट मोबाइल नंबर के। सो गाइस सिंपली आपको यहाँ पे आ जाना है अपने Apple ID के अंदर। उसके बाद आपको पासवर्ड पे क्लिक करना है। पासवर्ड पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका iPhone है तो यहाँ पे आपको अपना फेस लॉक दे देना। सो गाइस चलिए मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे अपना फेस लॉक दे देता हूँ। जैसे ही गाइस मैं यहाँ पे अपना फेस लॉक दूंगा तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मेरा ये ओपन हो गया है पासवर्ड वाला सेक्शन। आपको भी सेटिंग में जाके पासवर्ड सर्च कर लेना, उसके बाद आपका ये आ जाएगा। तो गाइस यहाँ पे आपको ऊपर में सर्च कर लेना है एप्पल। जैसे ही गाइस आप लोग यहाँ पे एप्पल सर्च कर लेते हो उसके बाद आपको सर्च कर लेना। जैसे आप लोग सर्च कर लोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो Apple ID आपका आ चुका है। एंड गाइस जैसे मैं इस पे कैंसिल पे क्लिक करता हूँ तो आप ऊपर में भी देख सकते हो यहाँ पे Apple ID करके है, इस पे क्लिक करना। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों ऊपर में आपका यूजर नेम रहेगा एंड नीचे पासवर्ड की जगह पे आपका Apple id Ka Password रहेगा। सिंपली आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग इस पे क्लिक करते हो तो आप देख सकते हो कॉपी पासवर्ड पे क्लिक करोगे आपका पासवर्ड यहाँ पे कॉपी हो जाएगा एंड यहाँ पे आप पासवर्ड को अपना देख सकते हो। सो गाइस ये पहला तरीका रहा है। अगर आपको पहला तरीका से काम नहीं होता है तो आपको बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद दोस्तों आपको अपने सेटिंग को जिस प्रकार से आपने ओपन किया इसी प्रकार से आपको ओपन कर लेना है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, मैं एक बार कैमरा से यहाँ पे फोकस कर देता हूँ तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस प्रकार से आपको अपने सेटिंग को ओपन कर लेना।
ओपन कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे सबसे ऊपर प्रोफाइल नेम जो आपका रहेगा, सौरभ कुमार मेरा नेम है, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना। जैसे गाइस आप लोग इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पे मैंने अपना मोबाइल नंबर ब्लर कर दिया है। तो गाइस आप लोगों के सामने एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, personal information sign in security. तो सिंपली दोस्तों आपको क्या करना, पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करना। जैसे गाइस आप लोग इस पर क्लिक करते हो तो आप लोगों के सामने लोडिंग लेगा एंड यहाँ पे आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन आ चुका है, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सिंपली दोस्तों यहाँ से मैं बैक ले लेता हूँ, यहाँ पे आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन देख लेना एंड ये देख लेना कि ये Apple ID आपका ही है। एंड आपका जैसे ही Apple ID रहेगा तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर देना किस पे, जो मैं बता देना चाहता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो साइन इन सिक्योरिटी, सिंपली आपको इसी पे क्लिक कर देना है। जैसे गाइस आप लोग इस पे क्लिक कर देते हो उसके बाद ये आपका ओपन होके आ जाएगा। एंड ऊपर में मैंने अपने जो यहाँ पे Apple ID का ईमेल है एंड मोबाइल नंबर है उसे ब्लर कर दिया है। एंड नीचे में आपको एक ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा चेंज पासवर्ड। सिंपली दोस्तों आपको इसी पे क्लिक कर देना। जैसे गाइस आप लोग इस पे क्लिक कर दोगे तो आप लोगों के सामने कुछ भी पहला ओल्ड पासवर्ड कुछ भी यहाँ पे मांगने वाला नहीं है। जैसे गाइस मैं आप लोगों के सामने क्लिक कर देता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो इंटर योर iPhone पासवर्ड। तो गाइस आपको अपने iPhone का पासवर्ड तो पता ही होगा, तो सिंपली आपको यहाँ पे अपना iPhone का पासवर्ड डाल देना। एंड आप लोग नीचे कमेंट करोगे भाई मेरे को अपना iPhone का पासवर्ड भी पता नहीं है एंड Apple id Ka Password भी पता नहीं है, तो कैसे मैं इसे कर सकता हूँ Apple ID को मतलब कि पासवर्ड को पता। तो गाइस ये iPhone है एंड आप iPhone यूज कर रहे हो एंड आप एंड्रॉयड सोचोगे कि एंड्रॉयड के जैसा ये रीसेट हो जाए तो ये iPhone बेकार ही है गाइस, इतना महंगा देता है। सो गाइस यहाँ पे आपको अपना स्क्रीन लॉक का तो पासवर्ड पता रहना ही चाहिए। सो गाइस चलिए मैं यहाँ पे अपना स्क्रीन लॉक का पासवर्ड आप लोगों के सामने डाल देता हूँ। जैसे गाइस पासवर्ड डालोगे यहाँ पे वेरीफाई होगा, उसके बाद यहाँ पे आपको न्यू पासवर्ड एंटर करना है, वेरीफाई पे क्लिक करना, चेंज पे क्लिक करना, आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा। यहाँ पे कोई भी ओटीपी कुछ भी नहीं मांगेगा। ये Apple ID आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर लॉगिन रहना चाहिए एंड आपके लॉगिन नहीं है तो आपको अपने मोबाइल नंबर से रीसेट कर लेना। अगर कोई ओल्ड Apple ID है तो उसे आपको रीसेट कर लेना। अगर मोबाइल नंबर नहीं है तो आप अपने Apple ID को रिकवर नहीं कर सकते हो, पासवर्ड को पता नहीं कर सकते हो। एंड जिस तरीके से मैंने वीडियो में बताया, पहला तरीका से आप Apple ID Ka Password मिल गया तो मिल गया, एंड अगर इस प्रकार से नहीं मिला एंड दूसरा तरीका बताया इस प्रकार से आप चेंज कर सकते हो। एंड दोस्तों आप इसके बाद भी अगर कुछ नहीं होता, कोई भी प्रॉब्लम होता तो नीचे कमेंट करके जरूर बता देना। सो गाइस मिलता हूँ किसी और ऐसे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, take care, bye bye friend.